यहां पर क्या घटना हुई है बच्चे के साथ क्या हुआ था उसका नाम अनोज है उसको सर वह पहले से वह बिमार है लेकिन उसकी मम्मी यहां आती नहीं जादे अकेली चाहे पापा है नहीं उसको हमने फोन लगा के बुलाया भी और उसको बता दिया था कई हाड़वे सब्सक्राइब की क्या ऐसा कुछ बता रहा था उसके समस्य वही थी कि उसके मम्मी और पापा की साइन लग रही थी वाइतुल बेजा विजवाया था तो वहाई नहीं फिर कल उसको आटनेर ले गया तो आटनेर से साम तक आया हूँ और बस रात को पता नहीं कौन लेके ग समय कमरे पर सोई थी यहां पर चाप्राशी लोग के वह बता रहे थी वाजे से वह ज्यादे श्रियर्स हो गया अस्पताल अधिक्षक कौन है यह सारी चात्रवास अधिक्षक कौन है गलफट सर कहा थे उस समय तो घर थे कितनी दूर है उनका घर यहां से 10 किलोमेटर लग अच्छा तो वह यहीं से आना जाना करते है रोज रात में घर जाते हैं उनको कब सूचना मिली थी यह बच्चों ने उसको उठाया उसने देखा जादे घबरने लग तो उनने तूरत फोन लगा तूरत आ गया हूँ दस किलोमेटर से आने में टाइम लगता है अगर ऐसा नहीं लगता कि यहीं रहते तो जल्दी बच्चे को पहुंचा लेते ऐसा लगता पर आने में थोड़ा तो वह हैंगा वही टाइम और क्या समस्या यहां बस पानी यह बांडरी की समस्या और यह संदा से ना सरीय भर ज हुआ है उसको बंद नहीं रहता उसमें कितना पानी आ सकता है बच्चे डूप सकते उसमें तो फिर वह खतरनाक नहीं है यहां पर खतरनाक तो है तो क्या करें कहां से इनको डेम भेजे कोई मर गया कुछ हुआ तलाव बेजे कहां बेजी इनको पानी तक कुन कि देंगा 50 क्यों जों कि पूर्ती करना लिए टाइम लगता अच्छा पीने के पानी में की कैसे इस्थिति अभी पीने की तो अच्छी अभी उसमें क्या-क्या गिरा हुआ दिख रहा है तो थोड़ा बहुत रहता है अब वो 2-3 दिन का रहता न पानी को अब अब अपन डेली डेली त अब तुरे चोटी तंकी रहे तो दो लेते भाई अब उत्ताड़े बादे पांसो लीटर वाई तंकी है वो तेक्ट